तो बच्चों नमस्कार, लीजिए कक्षा बारहवीं के physics में आज हम ek saman vaidhyut kshetra में रखे vidhyut dwidruv pr lagne vala bal के बारे में सूत्र प्राप्त करेंगे। और ये जो इसके लिए आपको चित्र बनाना पड़ेगा। माना ek saman vaidhyut kshetra ई, इसकी दिशा इस तरह से दिखाया गया है और इस पर कोई dwidruv जो प्लस क्यू आवेश और माइनस क्यू आवेश से मिलकर के बना हुआ है, वो ये भी है। और ये इस विद्युत क्षेत्र के साथ थीटा कोण बनाते हुए रखा हुआ है। द्विध्रुव के दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी टू ए है, यानी इसके मध्य बिंदु से हमारा ये दूरी जो लेंगे यहाँ से यहाँ तक ये टू ए ही लिया जाता है। अब हम बच्चों यहाँ पर देखेंगे कि इसमें विद्युत क्षेत्र में इस तरह से कोई कोण बनाते हुए हम रख दें तो इस पर यानी दोनों आवेशों पर प्लस क्यू आवेश पर ये माइनस क्यू आवेश पर इस विद्युत क्षेत्र के कारण इसका मान क्या हो जाएगा, तो क्यू इंटू ई हो जाता है। यहाँ पर ये जो बल उत्पन्न हुआ यानी प्लस क्यू आवेश पर क्यू ई, ये क्षेत्र की दिशा में यानी इधर उत्पन्न होगा और इसमें माइनस क्यू ई जो उत्पन्न हुआ वो इधर कार्य करेगा और ये माइनस, माइनस क्यू के कारण माइनस क्यू ई यानी विद्युत क्षेत्र में हम रखेंगे तो वो उतना गुना उसका मान बढ़ जाता है। यानी देखिए ई है, विद्युत क्षेत्र का मान क्या है, ek saman vaidhyut kshetra का मान ई है, तो इस आवेश का मान क्या बढ़ गया, क्यू इंटू ई हो गया, लेकिन माइनस है तो माइनस, ये किधर कार्य करेगा, इधर। अब ये इसका दिशा इधर है, इसकी दिशा इधर है, से मतलब आपका क्या है, तो विद्युत क्षेत्र किधर से किधर जाते हैं इसको देखिए। ये विद्युत क्षेत्र कहाँ से निकलती है, तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं धन आवेश से निकल करके ऋण आवेश की ओर जाती हैं, तो इसमें ये क्षेत्र की दिशा इधर है, तो इससे आपको क्या पता चलता है, इधर क्या है, इधर क्या है, इधर या इस, इसका क्या है, ऋण आवेश है, इधर धन आवेश से निकला है, इधर क्या है, धन है इस क्षेत्र का, इधर क्या है, ऋण है, तो ये प्लस क्यू आवेश है, ये किधर जाएगा जानते हैं आप, विपरीत ध्रुव की ओर ये आकर्षित होगा, तो ये इसमें जो बल लगा इधर की ओर लगेगा, क्योंकि इधर जाएगा तो, तो प्लस है, ध्यान देंगे इसको, तो प्लस क्यू आवेश पर ये क्षेत्र की दिशा में बल लगा, यानी ऋण की तरफ वो जाएगा और ये धन की तरफ जाएगा, इसलिए इसमें इधर की ओर बल लगा। तो ये आपका जो है कॉन्सेप्ट है। अब हम इस पर देखते हैं, तो ये विपरीत दिशा में कार्य किया। अब इनकी क्रिया रेखा देखिए, इसकी क्रिया रेखा इधर है, इसकी क्रिया रेखा इधर है, भिन्न भिन्न होने के कारण ये बल युग्म का निर्माण करेंगे। और ये बल युग्म क्या करेगा, ये इधर खींच रहा है, ये इधर खींच रहा है, तो ये इसको इस क्षेत्र के समांतर लाने का प्रयास करेंगे। यानी इसमें जो बल युग्म का निर्माण हुआ, युग्म यानी जोड़ा, इधर प्लस का इधर माइनस का, ये इधर बल लगा रहा है, ये इधर बल लगा रहा है, तो इनके कारण ये क्या होगा, मान लो ये इस तरह से है तो इस तरह से घूम जाएगी और क्षेत्र की दिशा में समांतर हो जाएगी। यानी इसको ये जो बल उत्पन्न हुआ है इसको क्या करना, करने का काम करता है, इस द्विध्रुव को संरेखित करने का काम करता है। यानी किस दिशा में, विद्युत क्षेत्र की दिशा में। और इसी को हम क्या कहते हैं, प्रत्यानयन बल युग्म कहते हैं। यानी प्रत्यानयन इसलिए क्योंकि हम इसको ऐसे हो गया है, ये मान लो घुमा करके बल युग्म इस तरह से ला दिया, फिर हम इसको ऐसे कर दिए तो फिर ये फिर इस तरह से संरक्षित कर देगा, यानी वापस ला देने, यानी पूर्वावस्था में लाने का जो गुण रखता है उसको हम क्या कहते हैं, प्रत्यानयन बल युग्म कहते हैं। तो इस प्रत्यानयन, ये तो आप वर्णन को आप लिख लेना, मैं नहीं लिख रहा हूँ। अतः प्रत्यानयन बल युग्म का आघूर्ण, अतः जो बताया गया कि कोई विद्युत क्षेत्र एक, ek saman vaidhyut kshetra ही है, इसमें एक द्विध्रुव रखा हुआ है, यानी ए भी कोई द्विध्रुव है जिसके ए बिंदु पर प्लस क्यू आवेश है और माइनस क्यू आवेश बी बिंदु पर है। इन दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी टू ए है।
और ये विद्युत क्षेत्र में थीटा कोण बनाते हुए रखा हुआ है और इस स्थिति में इसमें प्लस क्यू I S में इस क्षेत्र के कारण ये इधर बल लगा क्या, क्यू ई प्लस का, और इधर लगा माइनस का क्यू ई। तो ये क्यू ई प्लस का किधर लगा, ये लगा क्षेत्र की दिशा में, ये क्षेत्र की दिशा है, और ये माइनस क्यू ई लगा क्षेत्र के विपरीत दिशा में। और इस तरह से इनकी क्रिया रेखा अलग-अलग होने के कारण ये एक इधर लगा, एक इधर लगा, अलग-अलग बिंदु पर बल लग रहे हैं। ये यहीं पर तो नहीं लग रहा है, ये वाला इधर लगता तो दोनों एक दूसरे को निरस्त कर देते। ये यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, तो ये क्या करेंगे, इसको घुमाने का काम करेंगे, यानी क्षेत्र की समांतर लाने का प्रयास करेंगे। तो इसी को हम लिखते हैं, अतः इसी को हम कहते हैं प्रत्यानयन बल युग्म। और अतः प्रत्यानयन, प्रत्यानयन बल युग्म का आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। आघूर्ण इसको टाउ से प्रदर्शित करते हैं, बराबर होता है कोई एक बल, किसी को ले लीजिए, इसको ले लीजिए चाहे इसको ले लीजिए, और इन दोनों बल के बीच लंबवत दूरी को लेते हैं, इस दूरी को हम नहीं लेते, ये इस बल को लेंगे तो इसकी ये लंबवत दूरी होगी, यानी इस ध्रुव की दूरी यहाँ से ये वाले को लेंगे लंबवत, और इस बल को लोगे तो यहाँ से इस ध्रुव की दूरी, इसको नहीं चुनोगे बल्कि बीसी को चुनोगे। क्यू ई एक, अब यहाँ पर लिख देता हूँ एक बल, एकदम सरल है और ये दो दो चैप्टर पर इसी का वर्णन हुआ है, प्रतीक बदले हुए हैं, यानी चुंबक में भी आपका और विद्युत में हर सूत्र एक समान है, एक नियतांक अलग-अलग लिया जाता है और प्रतीक अलग-अलग लिए जाते हैं। तो बच्चों इसको दो दो चैप्टर का आपका तैयारी होगा, तो आप बढ़िया ध्यान से इसको समझिए, तथ्यों को समझिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप कुछ कर पाओगे, नहीं तो सूत्रों को नहीं रटा जा सकता, क्योंकि आपको समझना है तभी आप कुछ कर पाओगे। के बीच लंबवत दूरी, तो ये हो गया बच्चों लंबवत दूरी। एक बल इसको चुन लिए क्यू ई को, ये बल है यहाँ पर, यही तो बल लग रहा है, तो ये हो गया हमारा क्यू ई और इसका ये, ये दूरी को नहीं लेंगे, इस दूरी को लेंगे, ये वाला है लंबवत दूरी, ये क्या है ए और ये है सी, ये बिंदु ए है, ये ए सी क्रॉस ए सी। अब बच्चों यहाँ पर इसको हम लिखते हैं प्रत्यानयन बल युग्म का आघूर्ण, प्रतीक है इसका टाउ, टाउ बराबर क्यू ई गुणित ए सी। अब हम क्यू ई का मान को ए सी का मान यहाँ पर प्राप्त करेंगे। ये आपका त्रिभुज दिख रहा है, ये आपका 90 का है, 90 कोण बन रहा है, ये थीटा कोण है, ये छोटी भुजा है, छोटी भुजा बोलता हूँ, ये छोटे कोण और ये जो समकोण को है, ये 90 को मिलाने वाली भुजा आधार यानी बेस होता है, और ये आपका लंब हो गया और ये हो गया कर्ण। तो बच्चों इसमें हमको प्राप्त करना है एसी का मान। यहाँ पर देखिए एसी आया है तो एसी बराबर हमको ये भुजा की दूरी तो नहीं मालूम है, इसको एसी का मान निकालना है तो ये कर्ण का हमको मालूम है क्या है, टू ए है। तो साइन में आ जाते हैं, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है। तो त्रिभुज ए सी बी में अब दिखा देता हूँ मैं, ए सी बी में क्या आपको क्या करना है, साइन थीटा में साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण एक बार लिख दीजिए, अभी आपको बढ़िया से समझना है, लिख देता हूँ। लंब बटे कर्ण, लंब क्या है अभी मैं बताया ए सी, कर्ण क्या है ए बी, तो ए सी बटे ए बी। ए सी का मान बच्चों हमको नहीं मालूम तो ए सी ए सी ही रहेगा। ए बी का मान हमको मालूम है, देखिए क्या है टू ए, तो इसलिए साइन थीटा बराबर ए सी बटे टू ए। यहाँ पर हम ए बी का मान को रख दिए टू ए, इसलिए ए सी का मान निकालेंगे तो ए सी ये इधर जाके गुणा हो जाएगा, इसलिए ए सी बराबर A C equal to two A sine theta. अब बच्चों यहाँ पर हम इस ए सी की जगह पर इसको मान को रखेंगे, यह है आ, इस मान को हम यहाँ पर रख दिए समीकरण एक में, इसको एक कर दीजिए समीकरण, ए सी का यह मान समीकरण एक में रखने पर क्यू ई गुणित two A sine theta, tau बराबर हो जाएगा टाउ बराबर Q E two A sine theta. ये ए सी की जगह पर इसको रख दिया। अब बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे, इसको आगे पीछे करता हूँ। आप जानते हो द्विध्रुव आघूर्ण टू क्यू और ए का मान होता है, यानी इस लंबाई गुणित आवेश यानी टू ए गुणित क्यू बराबर द्विध्रुव आघूर्ण का है। तो ये इसका और इसको और इसको मिला करके हम द्विध्रुव आघूर्ण को ले लेते हैं P, जिसका प्रतीक है P। तो इन तीनों के बदले में मैं P लिख दिया तो बचा E sine theta. तो टाउ बराबर ये Q to ए के जगह पर P लिया, द्विध्रुव का आघूर्ण E बचा हुआ है और साइन थीटा बचा हुआ है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं टू क्यू ए बराबर द्विध्रुव आघूर्ण आघूर्ण। तो बच्चों ये इसके बराबर द्विध्रुव आघूर्ण है तो हम P कर दिए बराबर P, यह है द्विध्रुव आघूर्ण। अब बच्चों इसका P sine theta है तो ये क्या है, दो सदिशों का सदिश गुणनफल है, यानी टाउ बराबर यदि सदिश रूप में हम लिखें इसको सदिश रूप में, तो टाउ को ये ऊपर में सदिश का चिन्ह लगा दिए, P cross E हो जाएगा। दो सदिशों के साइन थीटा यदि आया तो दो सदिशों के सदिश गुणनफल को प्रदर्शित करता है और जिसको हम क्रॉस से प्रदर्शित करते हैं। तो ये हो गया, ये तो आपका मेन सूत्र हो गया, यानी बल युग्म का आघूर्ण टाउ बराबर पी ई साइन थीटा है, जिसका सदिश रूप है tau equal to P cross E. तो बच्चों ये यहाँ तक है, आप इसको बढ़िया से देखिए, कई बार पूछा जा रहा है आजकल छोटे-छोटे प्रश्नों को, और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये बिल्कुल सरल लगेगा। और मैं इस तरह से अपने तरफ से तो पढ़ा रहा हूँ। अब आगे आप कमेंट करके बताइए कि आपको कुछ परेशानी हो रहा है या समझ आता है। तो वीडियो में अंत तक रहने के लिए धन्यवाद।